अगर आप में से किसी की भी एंगेजमेंट होने वाली है ना तो मैं बता रही हूँ, हीरा सोना प्लेटिनम छोड़ दो और ऐसे रिंग दे दो। इससे ना आपका भाव अलग ही बढ़ जाएगा। सबको ऐसा लगेगा आप बहुत बड़े कोई ब्यूरोक्रेट हो, कोई बहुत बड़े ही आदमी हो, तभी आप ये अंगूठी पहना पा रहे हो। ऐसे सब नहीं पहना सकते हैं यार, एक टमाटर एक अंगूठी पे लगे हुए, ये नॉर्मल थोड़ी है। एटलीस्ट आजकल तो नॉर्मल नहीं है। मैं कल आ, कुछ दिन पहले ऐसे मैं कभी भी सब्जियों के रेट देखती नहीं हूँ, मुझे नहीं पता रहता है कि क्या सब्जी के रेट है, मैं बहुत ज़्यादा इसमें नहीं जाती हूँ। ऑर्डर होता है एक बारी में आ जाता है, ठीक है चलो, ठीक है, एक एस्टिमेटेड रेट रहता है, अच्छा चलो हाँ बीस पच्चीस रुपये होता है, शायद चालीस हुआ गया, ठीक है। अभी क्या हुआ, मैं मुझे बोला गया कि भाभी टमाटर मंगा दो, टमाटर घर में ख़त्म हो गया है और सब्जी बननी थी। मैंने कहा ठीक है। तो मैं अचानक से मैं सोची अच्छा अच्छा चलो ऑर्डर करते हैं। ऑर्डर करने के लिए मैंने ओपन किया एक ऐप इंस्टामार्ट था स्विगी का, वहाँ से मैंने देखा तो लिखता है 500 ग्राम 75। तो मैं देखी, मुझे ऐसा लगा 2.5 है क्या, 1.5 है क्या, ये 500 क्या होता है यार, 500 ग्राम मतलब आधा किलो। तो मैंने अपने हस्बैंड से कंफर्म किया, अपनी गणित पे इतना शक कर ली, मैंने पूछा ये बताओ 500 ग्राम आधा किलो है ना, तो ही वाज लाइक यस। तो मैंने बोला आधा किलो टमाटर पचहत्तर रुपए का, एंड ही सेड हाँ मार्केट में यही दाम चल रहा है। तो आप जरा सोचो, आधा किलो पचहत्तर, फिर एक किलो दे रहा था 140 का, ठीक है, 120 140 कुछ ऐसे दे रहा था, और डिलीवरी चार्ज भी बीस रुपए लगाया। तो मुझे गाना याद आ रहा था लुट गए, ठीक है। खैर वो मेरी स्थिति थी। अभी हालात तो ऐसे ही चल रहे हैं। अब देखो भैया जरा टमाटर अपने बारे में क्या कह रहा है, आजकल सब मेरा भाव पूछते हैं पर खरीदता कोई नहीं है, लगता है जैसे मेरी सरकारी नौकरी लग गई है, ठीक है। तो समझ रहे हो तुम लोग क्या भाव हो जाते हैं, ऐसे ही भाव होंगे अगर सरकारी नौकरी लगेगी, सरकारी नौकरी लगेगी सेशन को देखने से, पढ़ाई करने से। एनीवे anyway, मैं हूं सुष्मिता त्रिपाठी, आप सभी की जीए मेंटोर, और मैं आप सभी का बहुत सारा स्वागत करती हूं आज के सेशन में। चलो समझते हैं ये टमाटर की दाम को हुआ क्या है, ऐसे भाग कैसे रहा है और इसको कंट्रोल कैसे या कब तक हो सकता है, ये सारी बातें हम करेंगे। Okay, so first of all एक बात समझिएगा, ये क्रॉप्स होते हैं जिन्हें टॉप कहते हैं, ठीक है, ये क्रॉप्स होते हैं जिन्हें टॉप कहा जाता है। ओके, अरे ये क्या पेन नहीं सेलेक्ट होगा, ओके, अरे सर इसमें पेन नहीं सेलेक्ट हो रहा है,
पेन नहीं चल रहा,
पेन सेलेक्ट नहीं हो रहा है,
इनेबल एडिटिंग नहीं होगी।
एनेबल एडिटिंग नहीं होगी।
अगर आप में से किसी की एंगेजमेंट होने वाली है या अगर आपके घर में किसी की होने वाली है तो उसे बोलना हीरा सोना चांदी प्लेटिनम छोड़े, और अगर करनी है एंगेजमेंट वो भी पूरी शान से, तो ऐसी एक रिंग दे जिसके ऊपर टमाटर लगा हो, क्योंकि तब पता चलेगा कि हाँ भाई ये सच में कोई बड़ा आदमी है। और जो लड़की के घर वाले हों और कुछ खिलाए ना खिलाए, टमाटर की चटनी, टमाटर वाली सब्जी और सैलेड में खूब सारा टमाटर खिलाएँ। उसके बाद जो बाराती होंगे या जो भी आए होंगे मेहमान, वो उनसे पूछने ही नहीं आएँगे कि बाकी व्यवस्था कैसी थी। उनकी आँखें बिल्कुल सब लोग चकरा जाएँगे यार इतना सारा टमाटर देख देख के। मामूली बात है क्या टमाटर खरीदना? नहीं भैया, टमाटर के दाम आसमान में, आसमान में। कुछ दिन पहले मैंने टमाटर सोचा ऑर्डर कर दूँ, क्योंकि मुझ, मेरे घर में कोई सब्जी बन रही थी तो मुझे बोला कि टमाटर ऑर्डर, टमाटर नहीं है, एकदम से खत्म हो गया। अच्छा चलो ऑर्डर करते हैं। ऑर्डर करने बैठी तो मैंने देखा 500 ग्राम कुछ 70 या 60 रुपए लिखे थे। तो मैं बोली हाँ? फिर मैंने अपने गणित पे इतना शक कर लिया, मैंने पूछा अपने हस्बैंड से, यार एक बात बताओ, 500 ग्राम मतलब आधा किलो? एंड he said yes. तो मैंने बोला आधा किलो टमाटर 60 रुपए का 70 रुपए का चल रहा है। तो फिर मेरा दिमाग चकराया, एक किलो 120 का पड़ा। मजे की बात, वो डिलीवरी चार्ज भी मुझसे 23 रुपए ले लिए, मतलब मैंने एक सौ तिरपन रुपए दिए हैं एक किलो टमाटर के। इतनी नाइंसाफी मेरे साथ। ये जो टमाटर है सभी को रुला रहा है, प्याज नहीं है ये टमाटर है, लेकिन कट रहा है तो सब रो रहे हैं। किसी तरह यार एक टमाटर में एक दिन गुजार दो। यहाँ ऑफिस में जाते हैं हम लोग कैंटीन में खाने, मेस में तो लगता है जितना हो सके सब लोग टमाटर खाते चलो। एनीवे, तो टमाटर की तो कुछ ऐसी कहानी है। अपने देश में ना तीन क्रॉप्स होते हैं। ये जो तीन क्रॉप होते हैं इनको कहते हैं टॉप। किसको किसको? Tomato, अनियन, पोटैटो, यानी टमाटर, प्याज, आलू, इन तीनों को एक साथ में टॉप्स कहते हैं। अब ये जो टॉप प्लांट्स होते हैं या जो ये टॉप क्रॉप्स होते हैं, इनके साथ में अगर आप देखो, अक्सर जो इनका दाम है वो वॉलेटाइल है, एकदम से बढ़ जाता है, एकदम से गिर जाता है। अगर आप लोग देखो तो क्या होता है, कई बार होता है कि यार ये जो प्याज था, प्याज इतना महँगा हो गया, प्याज इतना सस्ता हो गया, ऐसे लगता रहता है। ऐसे tomato, टमाटो का भी हाल देखो, पहले पहले सस्ता था, एकदम से क्या हुआ, एकदम से रातों रात बढ़ने शुरू हो गए। तो ये बहुत मतलब हर एक घर में यार बहुत जरूरी है, सभी को चाहिए, सभी को खाना है। कितने दिन हम लोग प्याज, टमाटर और आलू के बिना काट सकते हैं? मेरे घर में एक भी दिन नहीं कटेगा, मुझे नहीं लगता। कुछ ना कुछ तो यार बनेगा ही जिसमें ये सब पड़ेंगे, जाहिर सी बात है। तो ये तो एसेंशियल फूड आइटम है हमारे लिए, और इनका जो प्राइस है ये बहुत ऊपर नीचे होता है, लेकिन इसके बहुत सारे रीजंस हैं। जैसे पहला तो क्लाइमेट चेंज, फिर जो मानसून्स हो गए, उसके बाद से मान लो कोई कीड़े मकोड़े हमला कर दिए, या जो इनकी सप्लाई है उसमें जो है कुछ फर्क पड़ गया, इस वजह से बहुत इंस्टेबिलिटी रहती है। अब इसकी वजह से जो इन्फ्लेशन है उसका रेट तो भागेगा इस पर्टिकुलर चीजों में, लेकिन सबसे ज्यादा नुकसान सहते हैं वो बेचारे जो इन्हें लगाते हैं फार्मर्स, उनको इसका बड़ा नुकसान होता रहता है ऐसे प्राइस के ऊपर नीचे होने की वजह से। हर बार नहीं, लेकिन होता है अक्सर अगर लगातार प्राइस ऊपर नीचे भागते हैं।
अब हम ये समझते हैं कि ऐसा रीजन क्या है कि ये इतने ऊपर नीचे भागते हैं। यहाँ पे टमाटर को देख रहे हो, ये इन लोगों को बता रहे हैं, हालाँकि फ़िलहाल में ये सब गरीब तो नहीं है, लेकिन टमाटर अलग ही अमीर चल रहा है ना। तो टमाटर बोल रहे हैं कि भाई बेटा एक जमाना था जब हम भी गरीब हुआ करते थे, अभी इनके कोई हाल चाल ले ले तो बस वो तो बेहाल हो जाएगा। खैर, तो रीजन क्या है कि इनकी फ़सलें जो हैं वो इतना, या इनका जो प्राइस है वो इतना ऊपर नीचे क्यों होता है, ये रीजन जरा हम समझ लें। देखो, सबसे पहले होती है इनकी सीजनैलिटी, ठीक है। तो ये सीजनल होते हैं, इनका हार्वेस्ट सीजन होता है, किस टाइम पर अवेलेबल होते हैं। तो ये होता है, जैसे पोटैटो की बात कर लो आप लोग, तो ये बोला जाता है कि इनकी जो प्राइस है ऊपर नीचे होती है नवंबर से जनवरी के बीच में, ठीक है। प्राइस बढ़ जाता है अक्टूबर नवंबर में, फिर कम हो जाता है दिसंबर जनवरी में, जब नए फसलें आ जाती हैं फिर से मार्केट में भर जाता है। ऐसे ही ऑनियंस की बात कर लें, ये अप्रैल मई में कम रहता है, फिर सितंबर नवंबर में बढ़ जाएगा। इसके अलावा सबसे बड़ी बात है कि ये लोग एक रीजन में ज्यादा इसको लगाया जाता है। जैसे अभी हम टमाटर के बारे में पढ़ेंगे, जैसे प्याज की बात करें तो महाराष्ट्र साइड में, मध्य प्रदेश में लगेगा। टमाटर की बात करें तो महाराष्ट्र साइड में लगेगा, फिर इधर यूपी नासिक साइड में लगेगा। अब होता क्या है ना, एक भी जगह की फसल को कुछ भी नुकसान हुआ तो पूरी मार्केट डिसरप्ट हो जाती है, जिसकी वजह से सभी को नुकसान देखने को मिलता है। प्रोडक्शन साइकिल का कोई सर्टेनिटी नहीं है, बहुत बार ऐसा होता है, जैसे इस बार ही टमाटर के साथ में इतनी हीट हो गई जिसकी वजह से बहुत नुकसान देखने को मिल रहा है। तो ये बहुत सारे रीजंस होते हैं कि इनका जो साइकिल है वो ऊपर नीचे होता रहता है। फिर एक बहुत बड़ा पॉइंट है कि ये पेरिशेबल होते हैं। पेरिशेबल मतलब जो कि खराब हो सकते हैं जल्दी, पेरिशेबल है और इनकी स्टोरेज का कोई इतना बड़ा अभी आप नहीं कह सकते हो कि इनके स्टोरेज का बहुत बड़ी कोई जगह है या बहुत उसका कोई सोल्यूशन है। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है कि ये खराब हो जाते हैं। दूसरी बात है डिमांड इनएलास्टिसिटी, थोड़ी सी भी इनकी जो है डिमांड ऊपर होने की वजह, ऊपर नीचे होने की वजह से सप्लाई, सॉरी सप्लाई ऊपर नीचे होने की वजह से इनके प्राइस पे बहुत असर पड़ता है। तो ये कुछ रीजंस है कि ये जो आलू, प्याज और टमाटर हैं, इनकी प्राइसेस बहुत ऊपर नीचे होती हैं। तो ये तो हमने देख लिया। अब जरा हम समझते हैं अभी मार्केट में एग्जैक्टली चल क्या रहा है। अभी क्या हुआ है कि जो टमाटर है इसका प्राइस बढ़ गया, ठीक है। 27 जून को Tomato Price जो था ये सौ रुपये पर केजी पार कर गया। अब यार ये नॉर्मल थोड़ी है कि सौ रुपए पर केजी, इनको देख रहे हो, ये दो किलो टमाटर लेके आ रहे हैं घर, कैसी सिक्योरिटी में। ऐसे थोड़ी होता है कि कोई दो किलो ले जाए एक साथ, आधा किलो एक पाव ले जाओ, हम भी समझ पाए, हम भी इसको सहन कर पाए कि तुम आधा किलो खा रहे हो, ठीक है, कैसे तुम ले जा रहे हो दो किलो, शर्म नहीं आ रही है? इनकम टैक्स वाले भी पड़ेंगे इनके घर पे। यार देखो, तो अभी एक समय था कि ये कुछ 25-30 रुपए चल रहे थे, एकदम से हो गया कि भैया इतनी तेज कहाँ भाग रहा है, ऐसे tomato का प्राइस बढ़ना शुरू हो गया, ठीक है। तमाम इसके रीजंस थे जो बताए गए हैं। अगर मैं आपसे बोलूं कि इसके क्या-क्या रीजंस थे, क्यों ये ऐसे भागना शुरू हो गया था, तो देखो सबसे पहले आप लोग एक बात समझिएगा, सभी लोग जो भी लोग क्लास में हो एक बात को समझिएगा कि भारत में ये क्रॉप्स दो तरीके के होते हैं, ठीक है। एक होता है जो राबी क्रॉप होता है इसका tomato, और एक होता है जो खरीफ वाला होता है, ठीक है। ये जो राबी क्रॉप होता है बेसिकली ये महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका के कुछ इलाकों में होता है, ठीक है, जो राबी वाला क्रॉप होता है। और राबी वाला फार्मर्स के लिए बहुत फायदेमंद होता है, फार्मर्स को सबसे ज्यादा फायदा यहीं पर ही होता है। ये मार्केट में कब आता है? यही मार्च से जून के टाइम में ये मार्केट में आता है, मार्च से अगस्त जून तक के टाइम में ये आता है, ठीक है। और दूसरा वाला क्या होता है? दूसरा होता है खरीफ। खरीफ वाला जो होता है ये यूपी और नासिक में होता है, ठीक है। ये जो होता है राबी वाला, ये जुन्नार तालुका होता है महाराष्ट्र का, उधर देखने को मिलता है। खरीफ वाला यूपी नासिक में आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये बाकी के साल में ये मार्केट में अवेलेबल रहता है, लेकिन फार्मर्स को यहाँ से बहुत ज्यादा फायदा होता है। तो इस बार क्या हुआ ना, एकदम से आपने अगर देखा हो, जो फरवरी का महीना था हमारे देश में, वो बहुत ही ज्यादा गर्म था, एकदम से गर्म बहुत तेजी से बढ़ना शुरू हो गया, ठीक है। तो जो टमाटर थे इनकी पत्तियों पत्तियां छोटी थी, जली, बहुत नुकसान हुआ। इसके अलावा पेस्ट अटैक हुआ इनके ऊपर, दो तरीके की वायरस, ठीक है। एक वायरस का नाम था लीफ कर्ल, दूसरे का नाम था कुकुम्बर। दो तरीके की वायरस का अटैक हुआ जिसकी वजह से उनको नुकसान हुआ, ठीक है। फिर बिपरजॉय, बिपरजॉय तूफान आ गया, अनसीजनल रेन हुई, tomato की जो टहनियां होती हैं बहुत कमजोर होती हैं, बहुत टूटकर बर्बाद हुए। तो पहले ही बड़े झटके लगने शुरू हो गए थे जो भी इसमें डील कर रहा था, जो भी इसको लगा रहा था, जिसकी वजह से सप्लाई डिसरप्शन देखने को मिला है। और इसके बाद से आप लोग देख सकते हो कि मार्केट में कितना बुरा हाल हो गया और क्या हुआ अभी फिलहाल में मार्केट में किस तरीके से इसका जो प्राइस है वो भागा है, वो अब आप लोग देख लीजिए, आपके सामने है, मैंने जैसे आपको बताया, ठीक है। एक तो कम समझी लगाई गई थी, ठीक है, और जो लगाई गई थी उसमें गर्मी पड़ी, जली, वायरस आया, बिपरजॉय आया, बहुत सारी चीजें हुई, ठीक है। इसकी वजह से बहुत ज्यादा नुकसान देखने को मिला है इस साल के इस वाले क्रॉप में। अब उम्मीद लगाई जा रही है कि ये आएगा मिड अगस्त से, मिड अगस्त से ये मार्केट में अवेलेबल कराया जाएगा। तो जब मार्केट में फ्रेश स्टॉक आएंगे, डिमांड और सप्लाई में कुछ मैच होगा, तो मे बी जो प्राइस है वो थोड़ा सा नॉर्मलाइज हो जाए, थोड़ा कुछ सही हो जाए, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। तो जो प्राइस बोला जा रहा है कम होने की, कम होने के चांसेस यहीं से ही हैं जब फ्रेश स्टॉक और सारे आने शुरू हो जाएंगे, मार्केट में दिखने लगेंगे, ठीक है। तो ये इसका बेसिक रीजन था जिस वजह से जो है ये अभी बढ़नी शुरू हुई है। जैसे आपने देखा वायरस के नेम याद रखे रहिएगा, बिपरजॉय तूफान को याद रखे रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो गर्मी बहुत पड़ी है उस पॉइंट को, ठीक है। देखो अब क्योंकि इस तरीके से भाग रहा था तो सरकार ने कहा कि यार हमने तो अपनी तरफ से बहुत सारे तरीके लगाए हैं कि हम इन फसलों को जो है प्रोटेक्ट कर सकें। क्या क्या सरकार ने अपनी तरफ से इनिशिएटिव्स लिए हैं देख लो।
सरकार के जो इनिशिएटिव्स हैं, इनको नॉर्मल रखने के लिए एक है ऑपरेशन ग्रीन, ठीक है। ऑपरेशन ग्रीन में सरकार ये जो टॉप यानी tomato, ऑनियन, पोटैटो, इन तीनों के लिए ट्रांसपोर्टेशन, इनकी स्टोरेज सब्सिडी देती है, ठीक है। फिर market intelligence early warning system भी बैठा हुआ है, जहाँ पे सरकार पहले से ही प्राइस मूवमेंट को मॉनिटर करती है कि कैसे बढ़ बढ़ सकता है, घट सकता है, मार्केट डिसरप्शन ना हो। इसके अलावा नाफेड एक संस्था है जो कि प्राइस वॉलेटिलिटी कब बढ़ेगी कब घटेगी इसके लिए पूरी एनालिसिस तैयार करती है, इंफॉर्मेशन देती है कि कितनी सप्लाई डिमांड होनी चाहिए। और अगर कभी भी ऐसा होता है कि इनकी आ, इनकी जो क्रॉप है, इनकी फसलों पे कोई असर पड़े या मार्केट बहुत ऊपर नीचे हो जाए, तो इनके एक्सपोर्ट को बैन कर दिया जाता है। पहले अपने देश में लोगों को खिलाओ सही से, तब दूसरे देश भेजना, ठीक है। तो सरकार ने कहा हमने ये सब कर लिया है, अब हम एक हैकेथन लॉन्च करेंगे। क्या करेंगे? अब सरकार ने कहा है कि वो एक एक हैकेथन लॉन्च करेंगे। इस हैकेथन का नाम क्या है? सॉरी, हाँ हाँ भाई, तो देखो सरकार ने क्या कहा है कि सरकार लॉन्च करेंगे एक हैकेथन जिसका नाम है tomato ग्रैंड चैलेंज, ठीक है। इसमें इन्होंने क्या कहा है, जब प्राइस बढ़ने लगा था उसके बाद इन्होंने लॉन्च किया था। उन्होंने कहा था कि ये सरकार की इनिशिएटिव है और इसका मकसद होगा कि हम लोग लोगों से आइडियाज इनवाइट करेंगे कि आप बताओ क्या किया जा सकता है कि हम लोग tomato को कंज्यूमर्स के लिए अफोर्डेबल प्राइस पर ले आए, ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे जो फार्मर्स हैं उनको उनकी प्रोड्यूस की पूरी वैल्यू मिले और बेहतर वैल्यू मिल सके, ठीक है। तो ये जो हैकेथन है इसको फॉर्मुलेट किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर के द्वारा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ मिलकर, और इसको अनाउंस किया गया था डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर के सेक्रेटरी रोहित कुमार सिंह जी के द्वारा, ठीक है। तो ये सरकार ने अपनी तरफ से स्टेप लिया है कि कैसे वो लोग, मतलब उन्होंने कहा हमने तो इतना सब कर लिया, अब आप जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, जो भी एकेडमिक वगैरह से रिलेशन रखता है, जो भी है, वो उन सभी लोगों को हम इनवाइट करते हैं कि आप लोग यहाँ पे अपने आइडियाज इनोवेट कर सकते हो, बताओ क्या करना चाहिए कि हम लोग इसकी प्राइस को ऐसे फ्लक्चुएट ना होने दें और फार्मर्स को अच्छी प्राइस मिल सके उनकी प्रोड्यूस के लिए, ठीक है। तो ये अभी अनाउंसमेंट की गई है किसके द्वारा, कंज्यूमर अफेयर डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी रोहित कुमार सिंह जी के द्वारा। इसकी ये हैकेथन लॉन्च किसने किया है वो आप देख सकते हो, डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर ने फॉर्मुलेट किया है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ में मिलकर के, ठीक है। ये पॉइंट याद रखे रहेगा। आप जरा इधर देखिएगा, भारत के अंदर 2021-22 में सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कहाँ हुई थी? तो भारत में सबसे ज्यादा tomato की प्रोडक्शन मध्य प्रदेश में हुई थी, ठीक है। ये आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे आपके सामने पूरी लाइन है। अब इसमें ये भी पूछा जाता है भारत के अलावा पूरे विश्व में, तो विश्व में सबसे बड़ा इसका प्रोड्यूसर इंडिया है, सॉरी चाइना है, फिर इंडिया है, फिर यूएसए है, ठीक है। मेरा आप सभी से एक छोटा सा सवाल है यहाँ पर कि पूरे विश्व में सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन होता है?
पूरे विश्व में सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन होता है tomato का? ठीक है? अगर आपको आज की क्लास पसंद आई हो तो प्लीज़ बताइएगा। एक और भी बात, अगर आप लोग डेली मुझे लाइव ज्वाइन करना चाहते हो तो 12 बजे यूट्यूब पर आप मेरी लाइव क्विज को अटेंड कर सकते हो। चलो तो फिर मिलेंगे। Till then have a great day ahead. Thank you so much for joining the session. जय हिंद, जय Bharat। God bless you people. Love you. Bye.